सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि अगर आप yono S B I app में जो है लॉगिन होना चाहते हैं, यानी कि आप लॉगिन करना चाहते हैं लेकिन आपका जो है लॉगिन नहीं हो रहा है, तो मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको कैसे जो है लॉगिन होना है, कैसे आपको लॉगिन करना है, क्या आपको गलती नहीं करना है और आपको अगर ओ टी पी नहीं आ रहा है तो कैसे ओ टी पी आएगा, मैं सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जो है गूगल प्ले स्टोर आपको ओपन करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है yono S B I. जैसे ही आप सर्च कर देंगे तो आपको जो है यहाँ पे yono S B I app का जो है नाम आ जाएगा, जो कि ऑफिशियली ऐप है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले ऐप को अपडेट कर लेना है। अगर आप अपडेट नहीं किए होंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन दिख जाएगा, लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं हम जो है यहाँ पे yono S B I app को जो है अपडेट ऑलरेडी कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिख रहा है। तो सबसे पहला काम आपको यही करना है, आपको अपडेट कर लेना है, उसके बाद आपको ओपन करना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है लॉगिन करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, जो कि पहला ऑप्शन आपको मिल जाते हैं यहाँ पे एग्जिस्टिंग एसबीआई कस्टमर और दूसरा ऑप्शन मिल जाता है न्यू टू एसबीआई। तो आपको क्या करना है, आपको जो है पहला वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर देंगे आपको यहाँ पे अलाउ का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाते हैं, सिम वन और सिम टू, जैसे कि देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, यानी कि जो मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है वो मोबाइल नंबर जो है आपके मोबाइल के अंदर सिम वन में है या सिम टू में है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। और मैं आपको बता दूं कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो जो है यहाँ पे इस मोबाइल के अंदर इंसर्ट होना चाहिए। पहले ऐसा नहीं होता था, लेकिन अब जो है यहाँ पे अपडेट कर दिया गया है कि जिस भी मोबाइल में जो है आप yono S B I app login कर रहे हैं उस मोबाइल में जो है आपका सिम इंसर्ट होना चाहिए। तो आपको याद रहे सिम आपको ज़रूर डालना है। उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सा मतलब सिम वन में है या सिम टू में है, आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा सिम वन में है तो हम यहाँ पे सिम वन सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पे आपको अलाउ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अलाउ पे क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर टाइमिंग चलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। टाइमिंग चलने के बाद आपको यहाँ पे जो है आपको अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पे थोड़ा देर वेट कर लेना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे जो है अकाउंट नंबर डालने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो हम यहाँ पे थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे टाइमिंग चलता है, टाइमिंग से पहले ही यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है अकाउंट नंबर डालने का, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। अकाउंट नंबर डालने का जो है ऑप्शन आ चुका है, तो आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल देना है। उसके बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे डाल देना है और उसके बाद यहाँ पे नीचे जो है नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको जो है यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है आपको यूज़र नेम और पासवर्ड डालने का ऑप्शन मिल जाता है।
तो आपको जो है यहाँ पे इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड डाल देना है। अगर आपके पास जो है एस बी आई का इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है एक वीडियो का लिंक दे दिया हूँ, उस वीडियो को देख करके जो है आप बहुत ही आसानी से जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड आप बना पाएंगे। तो आपको यहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड डाल देना है और उसके बाद आपको जो है यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन है तो आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे ओ टी पी डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दूँ कि यहीं पर जो है बहुत सारे यूज़र को जो है ओ टी पी नहीं आ रहा है। तो काफ़ी सारे यूज़र जो है हमको comment किए कि ओ टी पी नहीं आ रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ओ टी पी नहीं आ रहा है तो आपको दो काम करना है। सबसे पहले अगर आपको ओ टी पी नहीं आता है तो आपको यहाँ पे रिसेंड का ऑप्शन है तो रिसेंड करना है। रिसेंड करने पर भी यहाँ पे ओ टी पी नहीं आता है तो आपको एक काम और करना है। तो क्या करना है, सबसे पहले आपको जो है अपने मोबाइल के सेटिंग के अंदर आपको आ जाना है और उसके बाद आपको जो है यहाँ पे सिम कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। देख सकते हैं सिम कार्ड का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और उसके बाद आपको यहाँ पे जो है सिम वन और सिम टू का ऑप्शन मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे दिख जाता है कि आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो सिम वन में है या सिम टू में है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा सिम वन में है तो हम सिम वन पे क्लिक करते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा इनेबल का, देख सकते हैं। इसे जो है एक बार आपको ऑफ कर देना है, फिर आपको इनेबल कर देना है। तो ये काम आपको कर लेना है। उसके बाद आपको इसी पेज पे आ जाना है। जैसे ही आप इस पेज पे आ जाएंगे तो यहाँ पे ओ टी पी डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, अगर आप ये सब भी कर लेते हैं और उसके बाद भी ओ टी पी नहीं आता है तो आपको करना क्या है, जैसे कि जो है आप दिन में जो है yono S B I app login कर रहे हैं तो आपको जो है दिन में नहीं करना है, आपको रात के वक्त करना है। इसलिए रात के वक्त करना है कि दिन में जो है बहुत सारा सर्वर का अपलोड रहता है, मतलब बहुत सारा सर्वर का प्रॉब्लम रहता है कि दिन में काफ़ी सारे यूजर जो है yono S B I app में जो है लॉगिन होते हैं, इसलिए जो है बहुत सारा मतलब सर्वर का इशू हो जाता है, सर्वर का बहुत ज़्यादा मतलब लोड हो जाता है। तो आपको रात के वक्त करना है क्योंकि रात में जो है सर्वर का ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, मतलब सर्वर पे ज़्यादा लोड नहीं रहता है, तो रात के वक्त करना है। क्योंकि आप देख रहे हैं जो मैं अभी यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ तो रात के वक्त बना रहा हूँ, क्योंकि रात के जो मतलब बहुत ही फास्ट होता है और रात का जो ओ टी पी है ये सब मतलब कोई दिक्कत नहीं होता है, ओ टी पी तुरंत आ जाता है। तो आपको जो है रात के वक्त करना है। मैं अभी जो है साढ़े बारह बजे रात में यहाँ पे वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको जो है बारह बजे रात में आपको ट्राई करना है, क्योंकि दिन में आप कई बार ट्राई कर चुके हैं तब भी जो है ओ टी पी नहीं आ रहा है। तो आपको एक बार रात में ज़रूर करना है, क्योंकि रात में जो है ज़्यादा सर्वर पर लोड नहीं रहता है, दिन में ही रहता है लेकिन रात में नहीं रहता है। तो आपको एक बार रात में ज़रूर ट्राई करना है। तो यहाँ पर आपको ओ टी पी डाल देना है और ओ टी पी डालने के बाद जो है यहाँ पे नीचे जो है नेक्स्ट का ऑप्शन है तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पे जो नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है आपको एम पिन सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं सेट न्यू पिन और री इंटर न्यू पिन। तो दोनों में आपको सेम पिन सेट करना है, यानी कि दोनों में आपको सेम पिन डालना है। यहाँ पे छः अंकों का जो है यहाँ पे एम पिन सेट कर लेना है, क्योंकि आप जो है yono S B I login करेंगे तो आपसे एम पिन मांगा जाएगा। तो बार बार जो है आपको यूजर नेम और पासवर्ड डालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो आपको यहाँ पे ऐसा एमपिन सेट करना है जो आपको ज़्यादा याद रहे। आपको अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे छः अंक का एमपिन सेट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन है तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है कंग्रेचुलेसन का जो है आपको एक पॉपअप आ जाएगा और इसमें लिखा रहेगा you have successfully registered. यहाँ पे देख सकते हैं कंग्रेचुलेसन यहाँ पे लिख करके आ चुका है। तो आपको यहाँ पे ओके का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको जो है ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो है यहाँ पे yono S B I app जो है लॉगिन हो जाएगा, देख सकते हैं, और आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो इस तरीके से जो है आप yono S B I app में जो है लॉगिन हो सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, comment कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।